नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel BAZAR KE PANDIT में। तो दोस्तों, इतने दिनों से एक क्वेश्चन बार-बार देखिएगा रेज हो रहा है कि सर मेटल सेक्टर में क्या होगा, मेटल सेक्टर का क्या आगे का आउटलुक रहेगा, ये समझाइए, और इतने अच्छे स्टॉक पोर्टफोलियो में होने के बाद भी वो रेड कैसे हैं। तो इस पर्टिकुलर वीडियो में आपके सारे डाउट क्लियर करेंगे और मैं डिस्क्लेमर देना चाहता हूं कि मेटल के स्टॉक्स मेरे पोर्टफोलियो में बहुत कम लेवल पे भी हैं और अभी स्विंग्स के लिए भी मैंने देखिएगा इन स्टॉक्स पे बेट करा है। तो मैं आपको डिस्क्लेमर दे देना चाहता हूं, ऐसा कुछ भी नहीं कह रहा हूं कि देखिएगा आपको स्टॉक लेने चाहिए, लेकिन अगर आपके पास होल्डिंग में है स्टॉक तो आपको क्या करना चाहिए ये ज़रूर बताऊंगा इस वीडियो में, तो आपको क्लैरिफिकेशन मिल जाएगा। पहले तो मैं ये बताना चाहता हूं कि मैंने आपको कहा था कि मेटल सेक्टर में अगर आप बिजनेस मॉडल को लेकर चिंतित हैं या फिर आप ये सोचते हैं बिजनेस मॉडल कैसा होगा, तो मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि यहां पर जो रिजल्ट आ रहे हैं ना, अपने जीवन के सबसे अच्छे रिजल्ट हैं। और जीवन के रिजल्ट नहीं, कुछ-कुछ कंपनियां तो ऐसे रिजल्ट दे रही हैं कि वो किसी ने आज तक नहीं दिए, वैसे रिजल्ट ही कंपनी ने किसी ने नहीं दिए, यानी कि किसी भी सेक्टर में नहीं दिए। तो यहां पर जब आपको देखिएगा आंख बंद करके प्रॉफिट हो रहा है, आंख बंद, तो सिंपल सी बात है, ऐसे स्टॉक्स पे कोई भी आपको संदेह नहीं होना चाहिए। अब बात करते हैं काम की, तो देखिएगा मेटल स्टॉक जल्द ही रिबाउंड करेगा। आपको पता है बिडेन ने देखिएगा एक बहुत ही बढ़िया प्लान एग्जीक्यूट करने की सोच ली है और जिस तरीके से यूएस इकॉनमी में इन्फ्लेशन बढ़ता जा रहा जा रहा है, ये प्लान आपको नेक्स्ट वीक में ही एग्जीक्यूट होते हुए देखने मिलेगा और इसका फायदा कितनी कंट्रीज को होगा ये सब कुछ जानेंगे इस पर्टिकुलर वीडियो में। तो सबसे पहले शुरू करते हैं, Biden says infrastructure bill will be ease inflation pressure. तो देखिएगा आप सभी को पता है यूएस इकॉनमी का सबसे बड़ा स्ट्रगल जो देखने को मिल रहा है, सबसे बड़ा स्ट्रगल जो देखने को मिल रहा है वो मिल रहा है आपको कि वहां पर इन्फ्लेशन का कंसर्न बढ़ता चला जा रहा है। अब इन्फ्लेशन के कंसर्न को डाउन करने के लिए यूएस कुछ भी करेगा, ये सभी जानते हैं। तो बिडेन जी ने कह दिया वो इंफ्रा बिल लाएंगे। अब इंफ्रा बिल लाएंगे तो देखिएगा कितना बड़ा बिल है, छोटा मोटा बिल नहीं बात कर रहे हैं, बड़े बिल की बात कर रहे हैं 550 बिलियन का। देखिएगा पचास, पाँच सौ पचास बिलियन डॉलर का ये छोटा मोटा नहीं है। और क्यों ला रहे हैं? क्योंकि इनको जॉब क्रिएट करनी है। क्या करनी है? मिलियंस ऑफ जॉब क्रिएट करनी है। और स्पेंडिंग देखिएगा जो करेंगे वो ये देखिए, जो अनाउंसमेंट देखने को मिलेगा वो नेक्स्ट वीक देखने को मिलेगा। अब आप कहेंगे सर इससे फायदा क्या है? फायदा भी अभी पता चल जाएगा। फायदा तो इतना बड़ा है कि आप सोच भी नहीं सकते।
तो इसीलिए कहेंगे कि वीडियो को देखने में जल्दबाजी ना करिएगा। तो देखिएगा, आपको पता है यूएस का इन्फ्लेशन का डेटा आया था जिसमें 6.2 का सीपीआई इन्फ्लेशन आपको देखने को मिल रहा है। और देखिएगा ये जो कंज्यूमर अलार्म आपको देखने को मिल रहा है, ये सारी चीजें आपको देखिएगा जल्द ही करेक्ट होते हुए देखने को मिलेगी आने वाले 2 से 3 क्वार्टर में। और इफ इंप्लीमेंटेड करेक्टली, यानी कि ये जो पर्टिकुलर बिल है वो अच्छी तरीके से देखिएगा इंप्लीमेंट हो जाता है तो इससे जो इन्फ्लेशनरी प्रेशर देखने को मिल रहा है यूएस इकोनॉमी में वो कम होगा और इकोनॉमी को स्टेबिलिटी देखने को मिलेगी। बिडेन ने कहा है, बिडेन जी कौन है आपको पता ही है, प्रेसिडेंट ऑफ अमेरिका। तो यानी कि इस ऑफिशियल स्टेटमेंट है, यहाँ पे कोई इफ एंड बट वाली बात नहीं है। और उन्होंने ये भी कहा है if we do it right we know that it will mean it and will create millions of new job, grow the economy, will have win the world economic competition. We are engaged in the second quarter of 21st, uh, century with China and many other countries. आप समझिएगा कि ये केवल अपने देश में प्लान नहीं लाएंगे। देखिएगा यूएस इकॉनमी को बहुत सारी कंट्री फॉलो करती हैं, ये सभी जानते हैं। तो आपको पता है कि सारी कंट्रीज को अगर कोविड के प्रेशर को कम करना है, इन्फ्लेशन को देखिएगा डाउन करना है, तो आपको जॉब क्रिएट करनी पड़ेगी। और जॉब सबसे तेज क्रिएट होती हैं जब इंफ्रा चीज़ें आती है, यानी कि लेबर की डिमांड बढ़नी पड़ेगी। लेबर की डिमांड को इंक्रीज करने के लिए यूएस विद चाइना जो देखिएगा एक, एक बहुत ही बड़ी इकॉनमी है, और अदर कंट्रीज यानी कि आपको पता है कि यूएस और इंडिया दोस्त कहे जाते हैं, तो इंडिया से भी देखिएगा बहुत बड़ा अप्रोच हो रहा है। तो दोनों कंट्रीज देखिएगा यहाँ पे अपने इंफ्रा बिल भी लाएंगी, और इंफ्रा बिल का आना तो आपको पहले बता देते हैं सबसे पहला फायदा मिलेगा आपके स्टील सेक्टर को, क्योंकि इंफ्रा में ब्रिजेस आते हैं, रोड्स आती हैं, कंस्ट्रक्शंस आते हैं, गवर्नमेंट कंस्ट्रक्शन आते हैं, हॉस्पिटैलिटीज आती हैं, यूनिवर्सिटीज आती हैं, इन सब चीज़ों में लगता है मेटल। मैं बता दे रहा हूं मेटल, यानी कि रिजल्ट ये अभी थमने वाले नहीं है, ये डिमांड अभी कम होने वाली नहीं है, ये मेटल की डिमांड है, ये बढ़ती जाएगी और बढ़ती जाएगी। तो बढ़ती जाएगी। अगर कोई भी पर्टिकुलर ड्रॉबैक चाइना की तरफ से आ जाता है तो देखिएगा शॉर्ट, अ, कवरिंग आपको देखने को मिलेगी, आपको प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिलती है। लेकिन आपको व्यू बनाना है थोड़ा लॉन्गर टर्म का, अगर थोड़ा सा लॉन्गर टर्म जाते हैं 2 से 3 क्वार्टर के लिए तो यहां पर ये स्टॉक देखने को नहीं मिलेंगे। ये बिल्कुल अच्छी तरीके से क्लैरिफाई हो चुका है और उन्होंने देखिए कैबिनेट मीटिंग में फैसला लिया है और जल्दी अपकमिंग वीक में आपको बिडेन जी देखिएगा इस पर्टिकुलर प्लान को देखिएगा इंप्लीमेंट करते हुए देखने को मिलेंगे। देखिएगा इंफ्रास्ट्रक्चर को देखिएगा पूरी तरीके से स्पेंडिंग करते हुए देखने मिलेंगे। और house said the president will select someone from outside the administration. Biden said wants two percent to eliminate waste, fraud and abuse as he did as a vice president. तो देखिएगा पूरी तरीके से प्रॉपर एग्जीक्यूशन करेंगे और सबसे ज्यादा बेनिफिट देखने को मिलेगा केवल और केवल निफ्टी मेटल को। किसको? निफ्टी मेटल को, जो पिछले एक महीने में पाँच परसेंट डाउन है। ये स्टॉक मतलब ये एक तरीके से कह सकते हैं निफ्टी मेटल ने भी कोई तेजी दिखाई नहीं है, किसी भी तरीके की तेजी आपको निफ्टी मेटल में देखने को नहीं मिली है। तो निफ्टी मेटल में देखिएगा कंसोलिडेशन जल्दी, ये जो पांच दिनों से कंसोलिडेशन चल रहा है ये जल्द ही आने वाले टाइम में खत्म होगा। और जब खत्म होगा तो ये जो एडवांसेस और डिक्लाइंस हैं इसमें आपको केवल और केवल एडवांसेस देखने को मिलेंगे। और आपको डाउट क्यों नहीं करना है, क्योंकि मैं बार-बार बोलता रहता हूं कि अगर आप डाउट कर रहे हैं ऐसी कंपनियों के बारे में जो कंपनियां अपने जीवन का सबसे बड़ा प्रॉफिट बना रही हैं, सबसे बड़ा, यानी कि अपने जीवन का सबसे बड़ा प्रॉफिट दे रही हैं, तो आप फिर अच्छे से अच्छे स्टॉक्स में भी इन्वेस्टमेंट करोगे तो आपको डाउट होना चाहिए। इसमें HINDALCO के रिजल्ट देखिए अमेजिंग है। अगर आप TATA STEEL के देखेंगे, VEDANTA के देखेंगे, NALCO के देखेंगे, JSW STEEL के देखेंगे, SAIL के देखेंगे, सबके रिजल्ट डिस्क्लोज किए गए हैं आपको, सबके रिजल्ट डिस्क्लोज किए गए हैं, चाहे वो nmdc हो, चाहे वो हिंद कॉपर हो, कोल इंडिया हो, SAIL हो, ये सारे स्टॉक अप ट्रेंड में आएंगे। थोड़ा टाइम लेंगे लेकिन अप ट्रेंड में आएंगे और इसका इंडिकेशन मैंने प्रॉपर मैनर में आपको दे दिया है। अगर अभी भी कोई डाउट है तो अपनी क्वेरी को कमेंट सेक्शन में लिख के जरूर बताइएगा। Thank you so much.